khatiyan आप लोग का अस्तित्व है, पहचान है, जन कुंडली जिसको बोलते हैं, हम लोग का जन कुंडली है।
हमारा khatiyan में हमारा पूर्वजों का नाम है, लेकिन पंजी टू में पूर्वज के नाम हम लोग का नाम नहीं है और उसमें दूसरा गांव का आदमी का नाम है।
सीओ का ऑफिस में हमको जान से मारने की धमकी दिया जाता है।
ऑनलाइन में अंचल स्तर पर जीरो जीरो कर दिया गया है, किसी का खाता नंबर ख़त्म कर दिया गया है, किसी का प्लॉट नंबर ख़त्म कर दिया, किसी का रकबा ख़त्म कर दिया, किसी का नाम गड़बड़ा दिया।
इससे पहले वाला कर्मचारी था, उसके पास गए थे तो उसको khatiyan दिए कि ये khatiyan में तो हम लोग का है, तो वो हमको बोला था कि ये जमीन में तुम डीसी के पास भी चले जाओ, कुछ नहीं कर सकता है।
हम मुख्यमंत्री से ये निवेदन कर रहे हैं कि ये खतियानी और मूलवासियों का जो समस्या है, khatiyan को फाड़ देना, khatiyan को उत्तराधिकारियों का नाम पंजी टू में जीरो जीरो कर देना, पंजी टू में सही से एंट्री नहीं करना, उसको सुधारने के नाम पर raiyat के वंशजों को दौड़ाना, ऐसे ऐसे अधिकारी कर्मचारी के ऊपर तुरंत एक्शन ले।
हमारा khatiyan में हमारा पूर्वजों का नाम है, लेकिन पंजी टू में पूर्वज के नाम हम लोग का नाम नहीं है और उसमें दूसरा गांव का आदमी का नाम है।
कर्मचारी और सीओ को आवेदन दिए?
आवेदन दिए थे और हम गए थे, तो एक बार उसमें गए थे तो कोई संजय इससे पहले वाला कर्मचारी था, उसके पास गए थे तो उसको khatiyan दिए कि ये khatiyan में तो हम लोग का है, तो वो हमको बोला था कि ये जमीन में तुम डीसी के पास भी चले जाओ, कुछ नहीं कर सकता है। और हम हमारा khatiyan भी नहीं देखा, हमको वहीं से वापस कर दिया। और कर्मचारी अभी भी है, जाते हैं, कर्मचारी तो दरवाज़ा बंद रहता है, कर्मचारी बैठता ही नहीं है, कोई काम होता ही नहीं।
किस अंचल का मामला है?
ये नामकुम अंचल का है।
तो मुख्यमंत्री को क्या बोलना चाहिए?
हम बोलना चाहिए कि यही हम लोग आजकल खतियानी रैली मंच बनाए हुए हैं, तो इसके थ्रू से सभी का काम होना चाहिए, हर एक खतियानी आदमी का काम होना चाहिए, हर एक सब कोई का काम होना चाहिए।
Khatiyan आप लोग का अस्तित्व है, पहचान है, जन कुंडली जिसको बोलते हैं, हम लोग का जन कुंडली है। इसी से हम लोग जो भी शुरू करते हैं, काम करते हैं, तो खतियाने पकड़ते हैं।
ये जो है खतियानी रैयत बचाओ मंच आम जनता को बेनिफिट देने के लिए और सरकार द्वारा जो राजस्व विभाग में जितनी भी गड़बड़ियां हो रही है उनको आम जनता के हित में सुविधा दिलाने के लिए बनाया गया है और उसी के बैनर तले आज खतियानी दिवस मनाया जा रहा है। इसमें जनता को बताई जा रही है कि khatiyan आदिवासियों का, मूलवासियों का, खतियानी रैयतों का ये एक स्तंभ है और इसके साथ जो अभी छेड़छाड़ किया जा रहा है ऑनलाइन में अंचल स्तर पर ज़ीरो ज़ीरो कर दिया गया है, किसी का खाता नंबर ख़त्म कर दिया गया है, किसी का प्लॉट नंबर ख़त्म कर दिया, किसी का रकबा ख़त्म कर दिया, किसी का नाम गड़बड़ा दिया। इनको सारा इस खतियानी रैयत बचाओ मंच के माध्यम से आंदोलन करके उसको सुधारने का प्रक्रिया किया जाएगा। इसके लिए लोगों को जागरूक किया जा रहा है कि अपना अपना khatiyan को सुरक्षित रखें और जितना khatiyan रिकॉर्ड रूम में, विशेषकर ranchi का रिकॉर्ड रूम में बहुत सारे ऐसे गांव हैं राजस्व ग्राम जिसका khatiyan फाड़ दिया गया है या फट गया है या उसको रखने का तरीका सही नहीं होने के कारण से वो नष्ट हो जा रही है। उसके लिए जैसे अंचल में कंटिन्यूस khatiyan है, कमिश्नरी में एक khatiyan है, इन सारी khatiyan को मिला करके उसको नवीकरण करे और जो फटा हुआ khatiyan को फिर से नया से बनाए। लेकिन जनता जो खतियानी रैयत है उन लोगों का जो अधिकार है उसको हनन करने, उसको छीनने, उसको लूटने का प्रयास सरकार के द्वारा ना कराया जाए और उसको लेकर के सारे जनता यहाँ जितना उपस्थित है ये सारे एकजुट हो रहे हैं और सरकार के खिलाफ इस khatiyan को सुधार करने के लिए, khatiyan को बचाने के लिए, खतियानी रैयत को मिटाने के षड्यंत्र को ख़त्म करने के लिए, ये आंदोलन करने के लिए रोड से लेकर के सदन तक जाने के लिए एकजुट हो रहे हैं। और यहाँ पर यह भी मांग कर रही है कि तत्काल कैंप लगा करके जो राजस्व विभाग द्वारा जो आदेश हुआ है उस आदेश का अनुपालन हो और जो खतियानी रैयत है उन लोग का वंशज का नाम पंजीटू में दर्ज किया जाए। जैसा कि कानून में कहा गया है कि मृत आदमी का पंजीटू में नाम दर्ज नहीं होना चाहिए, जो आज 1956 का आदमी का नाम आज भी पंजीटू में दर्ज है जो कि मर चुके हैं। इसलिए मरा हुआ आदमी के नाम से पंजीटू जो कायम है उसको ख़त्म करके जो उसको जीवित वंशज है उनका नाम पंजीटू में दर्ज किया जाए। साथ ही जितने भी खतियानी रैयत के उत्तराधिकारी छात्र छात्रा हैं उनको जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र और आय प्रमाण पत्र बनाने के लिए चक्कर लगाना पड़ता है, उन्हें khatiyan मांगा जाता है और जब रिकॉर्ड रूम में उनकी khatiyan, उनके पूर्वज का khatiyan फाड़ दिया गया है, अब ऐसी स्थिति में उनकी ज़मीन, उनका जाति प्रमाण पत्र इत्यादि नहीं बनता है। साथ ही यहाँ पर खतियानी रैयत की ज़मीन को एक्वायर कर लिया गया है, उसमें फैक्ट्री लगा रही है और उस फैक्ट्री बंद होने की कगार में है। वो रैयत को वापस करने के लिए कानून बना हुआ है, लेकिन उस कानून में रैयत को वापस ना करके वो ज़मीन किसी दूसरे को हस्तांतरण किया जा रहा है, जिसके खिलाफ में सारे रैयत उबाल में है। वो कभी भी एक बहुत बड़ा खतियानी आंदोलन करने के लिए कृत संकल्प है, वो कभी भी एकजुट होकर के बहुत बड़ा आंदोलन होगा, जिसको एक jharkhand में एक नया रूप दिया जाएगा और नया रूप के साथ ये सरकार को भी हिलाने का काम करेगा। इसलिए सरकार से हम लोग का निवेदन है कि हमारी जो इस खतियानी दिवस के मांग माध्यम से जो भी मांग है, जो भी मांग पत्र हम समर्पित कर रहे हैं, उस पर तत्काल आप विलंब उस पर आदेश पारित करके गांव-गांव कैंप लगा करके निराकरण करें। इस हम मुख्यमंत्री से ये निवेदन कर रहे हैं कि ये खतियानी और मूलवासियों का जो समस्या है, khatiyan को फाड़ देना, khatiyan को उत्तराधिकारियों का नाम पंजी टू में जीरो जीरो कर देना, पंजी टू में सही से एंट्री नहीं करना, उसको सुधारने के नाम पर raiyat के वंशजों को दौड़ाना, ऐसे ऐसे अधिकारी कर्मचारी के ऊपर तुरंत एक्शन ले और एक्शन ले करके उनको अगर जरूरत पड़े तो बर्खास्त करे, सस्पेंड नहीं। जब तक उनको अपनी नौकरी की डर नहीं होगी तब तक आम जनता को सुविधा नहीं देगा। अगर हम अगर हम इस देश में जनता के लिए जनता का और जनता के द्वारा अगर सरकार है तो जनता की समस्या का समाधान करना सरकार का दायित्व बनता है। और सरकार उस समस्या के लिए जो अधिकारियों को नियुक्त किया है वो अगर काम नहीं करते हैं तो उनको बर्खास्त करने का भी काम करें। ये इसी उद्देश्य के लिए आज हम लोग खतियानी दिवस मना रहे हैं, जो प्रत्येक साल की तरह इस साल भी इसमें सारे जनता लोग इस इकट्ठा हैं और सभी इस गुस्सा से उबाल में है कि उनकी ज़मीन को गलत तरीका से लूट लिया जा रहा है। यहाँ पर ज़मीन को लूटने के लिए माफिया राज चल रही है, ऐसे लोगों का सोच है, ऐसा लोग बोल रहे हैं। इस पर सरकार ध्यान दे और मुख्यमंत्री इस विषय में गंभीरतापूर्वक विचार करते हुए अपना राज्य को सुशासन की ओर ले जाए, भ्रष्टाचार को ख़त्म करे।
मेरा ज़मीन मेरा ज़मीन में दलाल गलत वंशावली बनाकर बिक्री कर रहा है। इसमें हमने सीओ को भी आवेदन दिया और रांची उपायुक्त महोदय को भी दिया है, लेकिन कुछ कार्रवाई नहीं हो रहा है। इसमें तो सीओ का ऑफिस में हमको जान से मारने का धमकी दिया जाता है।
अंचल का मामला है।
नगड़ी अंचल का है,
कौन कर्मचारी है?
कर्मचारी अनिल मिंज है।
क्या बोला?
वो बोलता है कि तुम्हारा अलग अलग कब्जवारी है और खाता एक ही है। उसमें जो कब्जवारी जो हमको जो दखल कर रहा है वो अलग पंचायत का है, प्रखंड का भी अलग का है। लेकिन इसमें अभी बोल रहा है कि नहीं इसमें तेरा भैया है, और कभी बोलता है कि नहीं ज़मीन खरीदा हुआ है।
मामला है जमीन जमा जमीन जगह का मामला है। हम लोग नगड़ी ब्लॉक में आज से नहीं पंद्रह साल से चक्कर लगाते लगाते आज तक हम लोगों ने अपना ज़मीन को अपने वश में नहीं किया है। और यहाँ का जो कर्मचारी सीओ और उपायुक्त महोदय को भी हम लोग दिए हुए हैं, लेकिन उसने भी केवल छलावा दे रहा है और आज कल करेंगे, कल करेंगे कह के बोलता है। जब ज़्यादा हम लोग उगर हुए तो कल परसों हम लोगों का ज़मीन को नापी करने आज जांच करने का आदेश के लिए अमीन और कर्मचारी अनूप मिंज को दिया गया है।